समाजवादी पार्टी के मुखिया Akhilesh yadav 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर अभी से ही एक्टिव दिखाई दे रहे हैं। सपा मुखिया हाल ही में बने गठबंधन India के जरिए देश के अन्य राज्यों में भी पार्टी का विस्तार करना चाहते हैं। यही वजह है कि लोकसभा चुनाव से पहले ही Akhilesh yadav अपनी नई रणनीति पर काम कर रहे हैं। दरअसल Akhilesh yadav की इस रणनीति के पीछे यह माना जा रहा है कि सपा ने बीते सालों में अलग अलग राज्य में हुए विधानसभा चुनावों में कुछ सीटें जीती थीं। इस वजह से ही पार्टी अब विस्तार की रणनीति पर तेजी से काम कर रही है। सपा ने महाराष्ट्र में हुए विधानसभा चुनाव में दो सीटों पर, वहीं पिछले दिनों हुए गुजरात विधानसभा चुनाव में एक सीट में जीत दर्ज की थी। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश के अलावा करीब छह राज्यों में चुनाव लड़ने की रणनीति तैयार कर रही है, जिसमें उत्तर प्रदेश के अलावा राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, महाराष्ट्र के साथ ही उत्तराखंड भी शामिल है। विपक्षी दलों को एक साथ लाने को लेकर प्रयास करने वाले नेताओं में एक नेता Akhilesh yadav भी हैं। सपा प्रमुख पटना और बेंगलुरु में हुई विपक्षी दलों की बैठक का हिस्सा रहे हैं। विपक्षी दलों के गठबंधन का एक प्रमुख चेहरा Akhilesh yadav है, जिनकी पार्टी उत्तर प्रदेश में मुख्य विपक्षी पार्टी की भूमिका में है। कयास लगाए जा रहे हैं कि जिन राज्यों में सपा अच्छा काम कर रही है, उन राज्यों में लोकसभा चुनाव लड़ने की बात महागठबंधन के सामने रख सकता है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक समाजवादी पार्टी के मुखिया Akhilesh yadav पार्टी पदाधिकारियों से फीडबैक ले सकते हैं। वहीं संगठन जिन राज्यों में पार्टी अच्छा काम कर रही है, वहां पर लोकसभा चुनाव लड़ने की मांग कर सकता है। सपा प्रमुख आगामी विपक्षी दलों की मीटिंग में अपनी बात रखते हुए उन अन्य राज्यों में जहां पार्टी मजबूत है, वहां से पार्टी के पक्ष में दावेदारी पेश कर सकते हैं। सूत्रों के अनुसार इसके लेकर पार्टी ने तैयारी पूरी कर ली है। सूत्रों की माने तो Akhilesh yadav यह मानकर चल रहे हैं कि India गठबंधन में उनकी पार्टी को मौजूदा स्थिति को देखते हुए कुछ सीटें कांग्रेस और रालोद के लिए छोड़नी होगी, लेकिन पार्टी के सांसद संसद में अधिक दिखाई दे, इसीलिए पार्टी उत्तर प्रदेश से बाहर अन्य राज्यों में चुनाव लड़ने की तैयारी में है। विपक्षी गठबंधन के सामने Akhilesh yadav ने अपनी बात रखने के लिए पार्टी के वोट बैंक को मुख्य आधार बनाया है।